जय माता दी दोस्तों, world best magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे शीतला सप्तमी व शीतला अष्टमी का पर्व साल 2023 में कब मनाया जाएगा, 14 मार्च को या 15 मार्च को। इस वीडियो में आपको बासोड़ा किस दिन पूजना है इसकी सही तारीख मालूम पड़ेगी। साथ ही आपको शीतला सप्तमी व शीतला अष्टमी के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा इसकी भी जानकारी दूंगी। साथ ही sheetala mata की पूजा की विधि व भोग प्रसाद के बारे में भी बताऊंगी और इस दिन ऐसे कौन-कौन से काम हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करने चाहिए ये भी बताऊंगी। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में केवल शीतला सप्तमी या शीतला अष्टमी के दिन ही बासी भोजन का भोग लगाया जाता है। इस दिन महिलाएं sheetala mata की पूरे विधि विधान से पूजा करती हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार sheetala mata की कृपा से धन धान्य में बढ़ोतरी होती है व बीमारियों से भी मुक्ति मिलती है। इस दिन घर में ताज़ा भोजन नहीं बनाया जाता। आपको बता दें कि चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि को शीतला सप्तमी व चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को शीतला अष्टमी का पर्व मनाया जाता है। इसमें sheetala mata का व्रत व पूजन किया जाता है। ये पर्व होली समाप्त होने के कुछ दिन बाद मनाया जाता है। इस दिन माता शीतला की पूरे विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है और इस व्रत में बासी भोजन माता को अर्पित किया जाता है और खुद भी प्रसाद के रूप में ठंडा बासी भोजन ही खाया जाता है तथा घर के सभी सदस्य भी ठंडा बासी भोजन ही खाते हैं। दोस्तों, बहुत से घरों में शीतला सप्तमी के दिन sheetala mata की पूजा होती है, लेकिन ज़्यादातर घरों में शीतला अष्टमी के दिन ही sheetala mata का पूजन किया जाता है। यदि आपके घर में शीतला सप्तमी का पूजन होता है तो आप शीतला सप्तमी के एक दिन पहले यानी छठ के दिन रात में सारा भोजन बनाने के बाद अपने घर की रसोई को साफ सुथरा करके पूजा करें। और यदि आपके घर में शीतला अष्टमी का पूजन किया जाता है तो आप शीतला सप्तमी के दिन सारा भोजन बनाने के बाद अपनी रसोई को साफ सुथरा करके पूजन करें और अगले दिन यानी अष्टमी के दिन आप sheetala mata की विधिवत पूजा करके उन्हें बासी भोजन का भोग लगाएं और इस दिन घर में चूल्हा यानी गैस आदि भी न जलाएं और घर में सभी सदस्य यही बासी भोजन करेंगे। इसी वजह से इसे बासोड़ा के नाम से भी जानते हैं।
दोस्तों, sheetala mata का व्रत खास तौर से महिलाएं करती हैं। जिस घर में sheetala mata की पूजा होती है, माँ उस घर को धन संपदा से भर देती हैं। मान्यता ये भी है कि sheetala mata की पूजा करने से समस्त परिवार के लोग चेचक, खसरा आदि जैसे रोगों के प्रकोप से बचे रहते हैं। दोस्तों, एक दिन पहले जब भोजन बनाया जाता है तो उसमें मीठी भात, चूरमा, नमक पारे, शक्कर पारे, बेसन चिक्की, पूरी, पुए, पकौड़ी, रबड़ी, बाजरे की रोटी और सब्जी आदि बनाई जाती है। ध्यान रहे, इसमें से कुछ भी आप पूजा करने से पहले खा नहीं सकते हैं। इस बात का विशेष ध्यान रखना है। दोस्तों, आप कुछ बातों का ध्यान भी अवश्य रखें, जैसे इस दिन स्वयं या घर का कोई भी सदस्य गर्मा गर्म भोजन ना करे और ना ही इस दिन गर्म पानी से स्नान करना चाहिए। इसके अलावा इस दिन हल्के रंग के वस्त्र पहनने चाहिए। इस दिन काला, नीला या गाढ़े रंग के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए और ख़ासकर इस दिन गर्म या ऊनी वस्त्रों का प्रयोग कदापि नहीं करना चाहिए और भूल कर भी इस दिन आग नहीं जलानी चाहिए। इस दिन दीपक, हवन, चूल्हा, गैस कुछ भी नहीं जलाते हैं। और बात करें sheetala mata की पूजा की विधि की, तो व्रत वाले दिन आपको सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर शीतल जल यानी ठंडे पानी से स्नान करना चाहिए। इसके बाद sheetala mata के मंदिर या आपके घर में sheetala mata की मूर्ति है तो उसकी भी पूजा कर सकते हैं, अन्यथा आप sheetala mata के मंदिर जाकर विधिवत पूजा करें। माता को रोली, अक्षत लगाएं, फूल माला चढ़ाएं, फल आदि चढ़ाएं और हो सके तो माता को इस दिन रसीले फल या पानी वाला नारियल अर्पित करना चाहिए। इसके बाद एक दिन पहले जो आपने ठंडा बासी भोजन बनाया है उसका भोग लगाएं। फिर आप पानी से बिना नमक का आटा गूंथकर आटे का दीपक बना लें। इस दीपक में रुई की बत्ती घी में डुबाकर लगाते हैं। ये दीपक बिना जलाए ही माता को चढ़ाते हैं, क्योंकि इस दिन आग नहीं जलाई जाती है। इसके बाद आप शीतला स्तोत्र का पाठ करें व sheetala mata के मंत्रों का जाप करें। तत्पश्चात sheetala mata की व्रत कथा सुनें व पढ़ें। इस तरह से आप विधिवत sheetala mata का पूजन करें। तो चलिए जानते हैं कि साल 2023 में शीतला सप्तमी का पर्व कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि शीतला सप्तमी 14 मार्च 2023 दिन मंगलवार को मनाई जाएगी और सप्तमी तिथि की शुरुआत 13 मार्च 2023 की रात को नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर हो जाएगी और सप्तमी तिथि की समाप्ति 14 मार्च 2023 की रात को आठ बजकर बाईस मिनट पर होगी। और शीतला सप्तमी के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त 14 मार्च को सुबह छः बजकर तैंतीस मिनट से लेकर शाम छः बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा।
इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि 11 घंटा छप्पन मिनट की रहेगी। और अब जानते हैं कि शीतला अष्टमी साल 2023 में कब मनाई जाएगी। तो आपको बता दें कि इस साल शीतला अष्टमी का पर्व 15 march 2023 दिन बुधवार को मनाया जाएगा और अष्टमी तिथि की शुरुआत 14 मार्च 2023 की रात को आठ बजकर बाईस मिनट पर होगी और अष्टमी तिथि की समाप्ति 15 मार्च 2023 की शाम को छः बजकर पैंतालीस मिनट पर हो जाएगी। और शीतला अष्टमी के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त 15 मार्च की सुबह छः बजकर इकतीस मिनट से लेकर शाम छः बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि 11 घंटा अट्ठावन मिनट की रहेगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।